नमस्कार दोस्तों, welcome to swing trade. इस वीडियो में हम बात करेंगे जंक्शन कंट्रोल कंपनी के बारे में। Johnson control hitachi के नाम पे जो कंपनी है, एयर कंडीशनिंग कंपनी, इस कंपनी का एनालिसिस करेंगे फ्रेंड्स। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको ज़रूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पे नया है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल बटन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है फ्रेंड्स। ठीक है, अभी जिस हिसाब से निफ्टी में <clears throat> एक रेंज पे निफ्टी चल रहा है फ्रेंड्स, ऐसा लगता है ये एक बढ़िया सा हमारे लिए swing trade का अपॉर्चुनिटी अभी कुछ दिन के लिए रह सकता है, कुछ कुछ दिन के लिए मतलब एक साल के लिए भी रह सकता है, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि निफ्टी वहाँ पे जाता है, फिर उसके बाद में रेजिस्टेंस लेता है, फिर से नीचे आता है, फिर से बटन बना के फिर से जाता है, मतलब कि रेंज पे अभी निफ्टी चल रहा है। ठीक है, ऐसा सिचुएशन पे आपको बिल्कुल पैनिक नहीं करना चाहिए। तो बढ़िया बढ़िया स्टॉक जैसे Stock market में अवेलेबल है वही स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में रखिए। अगर बिगनर है तो लार्ज कैप स्टॉक रखिए। अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हैं, यहाँ पे स्मॉल कैप स्टॉक बहुत गिरावट पे मिल रहा है, बहुत बड़ा करेक्शन पे मिल रहा है। ऐसा स्टॉक भी हमारे पास में है जो कि 50% 60% करेक्शन हो चुका है, वो स्टॉक में बढ़िया सा पोटेंशियल है। तो आप अपना रिस्क रिवार्ड के हिसाब से आपको कोई भी स्टॉक बाय करना है उस हिसाब से बाय करना चाहिए। फ्रेंड्स, यहाँ पे ये वीडियो में कोई आपको बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं है, वीडियो के एजुकेशनल पर्पज के लिए, तो इसमें कोई बाइंग एंड सेलिंग का रिकमेंडेशन नहीं है। फ्रेंड्स, और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप अगर मेरे साथ में व्हाट्सअप में जुड़ना चाहते हैं, यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, व्हाट्सअप नंबर पे आप मुझे मैसेज करके मेरे साथ में पर्सनली जरूर जुड़ सकते हैं फ्रेंड्स। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे ऐसे ही रेंज में उनके बीच में एक कंपनी में भी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में प्रॉफिट आया था, मैंने आपको बताया था, फाइन ऑर्गेनिक। फाइन ऑर्गेनिक के बारे में बहुत सारे फ्रेंड्स बता रहे थे कि वो बेकार स्टॉक है, बिल्कुल रेंज पर चल रहा है, तो वहाँ पे प्रॉफिट नहीं आ रहा है, लेकिन प्रॉफिट मिला ना, पेशेंस के साथ में मैंने होल्ड किया, तभी मुझे यहाँ पे प्रॉफिट मिला, 56% का प्रॉफिट मिला 186 डेज में, तो मतलब सिक्स मंथ्स में 56% का गेन मिला। मेरा एक्सपेक्टेशन कितना है मैं हमेशा आपको बताता हूँ, थर्टी टू फोर्टी परसेंट का एक्सपेक्टेशन है। अगर थर्टी परसेंट का एक्सपेक्टेशन मीट हो जाता है तो हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। ठीक है, बहुत अच्छा है। कोई इतना मुझे कोई वहाँ पे इंट्राडे नहीं करना, एफ एन ओ नहीं करना, वो सब चक्कर में नहीं पड़ना है। मुझे थर्टी परसेंट का गेन चाहिए, थर्टी टू फोर्टी परसेंट अगर गेन लेके चलते हैं, थर्टी परसेंट भी लेके चलते हैं ना, फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमारा तीन साल में ढाई साल में अपना पोर्टफोलियो हंड्रेड परसेंट का गेन हो सकता है। ठीक है, तो इस हिसाब से सीख समझ के करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बढ़िया सा गेन आपको Stock market में मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए 4700 करोड़ का मार्केट कैप है। कंपनी करती क्या है, कंपनी एक्चुअल इनका जो बिजनेस है, यहाँ पे देखिए बिजनेस इनका नाम पे ही लिखा हुआ है, जो कि एयर कंडीशनिंग बिजनेस है, एयर कंडीशनिंग कंपनी है जो कि इनका मेन बिजनेस है। उसके साथ में ये एयर कंडीशन कंडीशनिंग में यहाँ पे रेफ्रिजरेटर में इनका बिजनेस है, उसके साथ में यहाँ पे चिल्लर भी है, उसके बाद में वीआरवी सिस्टम है, एक्वागार्ड में भी इनका बिजनेस है। तो इस हिसाब से ये जो कंपनी है एक एमएनसी कंपनी है और कंपनी का जो प्रेजेंस है ना बहुत बढ़िया है। इनका जो प्रेजेंस है ग्लोबल में भी है, ऐसा नहीं कि हमारे इंडिया में प्रेजेंस है, ये एक एमएनसी कंपनी है तो इसका जो प्रेजेंस है यहाँ पे ग्लोबल में भी है। आप अगर जाएंगे तो यहाँ पे इनका प्रेजेंस, इनका वेबसाइट को जरूर मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा, इनका वेबसाइट पे जरूर विजिट कीजिए, जो कि जेसीआई hitachi कंपनी है। तो यहाँ पे नेपाल में भी इनका प्रेजेंस है, तो वहाँ पे भी बिजनेस है। उसके बाद में आप अगर जाएंगे मिडिल ईस्ट, मिडिल ईस्ट में भी इनका बिजनेस है। मिडिल ईस्ट मीन्स आप यूएई हुआ, कतर हुआ, ओमान हुआ, सऊदी अरब हुआ, बहरीन हुआ, ये सब कुवैत हुआ, ये सब मिडिल ईस्ट में आता है। उसके साथ में इराक हुआ, यहाँ पे सब इनका बिजनेस है। उसके साथ में वियतनाम में भी है, मालदीव में भी है, श्रीलंका में भी है, भूटान में भी है, पूरा ग्लोबली इनका बहुत बड़ा बिजनेस है, ठीक है। जो कि एयर कंडीशनिंग एच और सेंट्रल एसी, जैसे कि हम मॉल वगैरह में जाते हैं वहाँ पे देखते हैं सेंट्रल एसी लगा होता है, तो इनका यही सब काम है। तो मतलब इनका जो कॉम्पिटिटर पियर्स है तो यहाँ पे ब्लू स्टार है, वोल्टास है, यही सेक्टर का ही काम है। तो अगर ये कंपनी के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे एक 4700 करोड़ का मार्केट कैप है, जो कि स्मॉल कैप कंपनी है। इसका अगर हम बात करेंगे यहाँ पे ऑल टाइम हाई 3400 का ऑल टाइम हाई है। स्टॉक में अभी चल रहा है 1729 पे चल रहा है। और यहाँ पे आप देखिए डेट की डेट अगर देखेंगे तो लो डेट कंपनी है, जो कि 0.12 परसेंटेज का डेट है। लेकिन आप एक चीज़ ज़रूर मुझे पूछेंगे कि यहाँ पे तो आप तो हमेशा बोलते हैं कि प्रमोटर प्लेज 10% बिलो होना चाहिए। फ्रेंड्स यहाँ पे ये जो thirty seven percentage, thirty two percentage का प्रमोटर प्लेज है, तो यहाँ पे अगर आप होल्डिंग भी देखेंगे यहाँ पे 74 परसेंटेज का भी होल्डिंग है। और कंपनी एक एमएनसी कंपनी है, hitachi के साथ में भी जॉइंट वेंचर है। तो यहाँ पे मुझे ऐसा लगता नहीं कि कुछ प्रॉब्लम होगा, ठीक है। लेकिन स्मॉल कैप स्टॉक है तो थोड़ा सा आपका इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपका जरूर अपना फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिए। तो यहाँ पे इसी हिसाब से अगर आप जाके देखते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे आप अगर क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे, क्वार्टरली रिजल्ट में इतना ज़्यादा इंपैक्ट कुछ नज़र नहीं आ रहा है। यहाँ पे 576 करोड़ का यहाँ पे सेल्स देखने को मिला है, जो कि पिछला दिसंबर में यहाँ पे 488 करोड़ का सेल्स देखने को मिला था। सेल्स में तो ज़रूर इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। इसी हिसाब से अगर आप नेट प्रॉफिट की बात करेंगे, यहाँ पे 31 करोड़ का नेट प्रॉफिट है, यहाँ पे 21 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला है, जो कि ड्रॉप देखने को मिल रहा है। अगर लास्ट टू क्वार्टर के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे सितंबर में और यहाँ पे जून में, यहाँ पे कोविड के कारण से यहाँ पे नेट प्रॉफिट माइनस में भी आ चुका था, ठीक है। अभी 21 करोड़ आ चुका है। तो यहाँ पे कंपनी बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दे सकता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई शक भी नहीं है। अभी अगर लास्ट चार क्वार्टर का अगर आप सेल्स के बारे में बात देखेंगे तो यहाँ पे 2044 करोड़ का सेल्स देखने को मिला है। तो यहाँ पे लास्ट चार क्वार्टर का अगर प्रॉफिट भी हम देखते हैं, 45 करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिल रहा है।
तो इसी हिसाब से अगर हम देखते हैं, ये कंपनी 10 साल में 29 परसेंटेज का सीएजीआर दिया है। अगर कोई 10 साल तक इन्वेस्टमेंट करके या इसमें बैठा हुआ है तो उसको फिर भी यहाँ पे 29 परसेंटेज सीएजीआर प्रॉफिट मिला है। अगर हम देखते हैं यहाँ पे पाँच साल में फोर परसेंटेज का सीएजीआर रिटर्न मिला है और तीन साल में तो बिल्कुल ना की बराबर है, एक परसेंट का भी प्रॉफिट नहीं है। यहाँ पे एक साल में जो इन्वेस्टमेंट किया है यहाँ पे थर्टी थ्री परसेंट लॉस में है, ठीक है। तो इस हिसाब से आप अगर यहाँ पे देखते हैं ना, तो इस हिसाब से हमें ये स्टॉक को swing trade के लिए अगर लेते हैं तो बढ़िया सा हमें कुछ लेवल देखने को मिल सकता है। मैं उसमें वीडियो में आगे चर्चा करूंगा। यहाँ पे अगर हम देखेंगे, यहाँ पे रिजर्व में 675 करोड़ का यहाँ पे रिजर्व है। रिजर्व में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है रिजर्व। तो इस हिसाब से अगर हम जाके देखते हैं, इसमें बोरोइंग जो है, यहाँ पे बोरोइंग ओनली 81 करोड़ का है। तो यहाँ पे अगर हम इन्वेस्टर प्रमोटर की होल्डिंग के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 74 परसेंटेज का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है, जो कि बहुत बेहतरीन है। इसी हिसाब से अगर हम डीआईए की बात करेंगे, यहाँ पे 13 परसेंटेज का डीआईए के पास में होल्डिंग है, पब्लिक के पास में 11.82 परसेंटेज का होल्डिंग है। और जिस हिसाब से प्लेजिंग है, तो प्लेजिंग मेरे हिसाब से इतना बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि एक एमएनसी कंपनी है, वो कभी भी अपना प्लेजिंग को हटा सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे तो इस हिसाब से अगर लास्ट ट्रेडिंग सेशन के बारे में हम बात करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे लास्ट ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक में 2.5 परसेंटेज का तेजी देखने को मिला है। और स्टॉक का अगर हम बात करेंगे यहाँ पे 52 वीक लो का, तो अभी ट्वेंटी फोर्थ को fifty two week, fifty two week low यहाँ पे टच किया है, ठीक है, जो कि दो दिन पहले। तो ऐसा लगता है ये स्टॉक में कुछ खरीदारी बन सकता है। यहाँ पे अगर देखेंगे, यहाँ पे ट्रेडिंग में 12,000 क्वांटिटी यहाँ पे लास्ट ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है 12,900। इसमें से डिलीवरी उठाया गया है 5,700 क्वांटिटी डिलीवरी उठाया गया है, जो कि 44 परसेंटेज का डिलीवरी है फ्रेंड्स, जो कि बढ़िया से डिलीवरी हम इसको मान सकते हैं। फ्रेंड्स इसी हिसाब से अगर हम स्टॉक में देखते हैं तो इस स्टॉक में अगर गिरता है स्टॉक और कहाँ तक जा सकता है वो जरूर हम समझने के लिए कोशिश करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ऐसा इसमें ऑलरेडी मैंने भी पोजीशन बना के रखा हुआ है, लेकिन मैं अभी लॉस में हूँ। तो अभी अगर इसी हिसाब से हम देखते हैं, मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में अगर आप इसमें पोजीशन बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको बढ़िया सा गेन मिल सकता है। कैसे गेन मिलेगा और कहाँ तक हमें लेना चाहिए, इसको हमें बिल्कुल ज़रूर यहाँ पे देखना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए, अगर किसी ने ये स्टॉक में ये जो लेवल पे अभी स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है, आज को छः सात साल पहले इसी लेवल पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा था। जो सात साल पहले ये स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किया है तो उसको वन परसेंट भी प्रॉफिट नहीं है, ठीक है। तो अगर हम इसी लेवल पे अगर हम बाय करेंगे तो हमारा टारगेट क्या रहेगा और बढ़िया सा टारगेट रहेगा, मैं आपको जरूर बताऊंगा। और ऐसा नहीं कि कंपनी कुछ वीक कंपनी, कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग कंपनी है। हम हमेशा कोई भी कंपनी को स्टॉक को सिलेक्ट करते हैं, हमेशा मैं आपको बताता हूँ कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड रहना चाहिए, कंपनी एक बढ़िया सा परफॉर्मेंस देना चाहिए जो कि मार्केट लीडर रहना चाहिए, उसके साथ में उसका पिछले का जो परफॉर्मेंस है वो बढ़िया होना चाहिए। तो यहाँ पे वो सब परफॉर्मेंस के हिसाब से बढ़िया दिया है, बढ़िया परफॉर्मेंस दिया है। अगर आप चौदह से सत्रह के बीच में देखेंगे ये स्टॉक में यहाँ पे बढ़िया सा परफॉर्मेंस दिया है, ठीक है। यहाँ पे टू थाउजेंड फोर्टीन से लेके अगर टू थाउजेंड फोर्टीन फिफ्टीन तक की बात करेंगे, यहाँ पे ट्वेल्व टाइम्स मल्टीप्लाई किया है अपना कैपिटल को। तो यहाँ पे कुछ दिन तक फिर कंसोलिडेशन में रहा, फिर से तेजी दिखाया, फिर से यहाँ पे कंसोलिडेशन रहा, फिर से तेजी दिखाया। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे पिछला जो ट्रेडिंग सेशन में पिछला जो चार्ट के हिसाब से यहाँ पे कितना परसेंटेज का गिरावट देखने को मिला है, अगर आप देखेंगे यहाँ पे एक फोर्टी फोर परसेंटेज का करेक्शन था, ठीक है। तो इस हिसाब से आप अगर यहाँ पे भी देखते हैं, यहाँ पे भी एक फोर्टी थ्री परसेंटेज का करेक्शन था। उसके बाद में आप अगर यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे यहाँ पे इस हिसाब से अगर हम देखते हैं, यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे कितना परसेंटेज का करेक्शन है, यहाँ पे भी एक फोर्टी वन परसेंटेज का करेक्शन देखने को मिला था। अगर अभी देखते हैं, अभी ये स्टॉक में अभी भी एक फोर्टी वन परसेंटेज का करेक्शन हो चुका है। फ्रेंड्स मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में अभी अगर आप थोड़ा सा swing trade के लिए अपना पोजीशन लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। ये किसी को लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट करने के राय नहीं है। अगर किसी के पोर्टफोलियो में ये स्टॉक है तो उनको कहाँ पे एग्जिस्ट लेना चाहिए वो भी मैं जरूर बताने की कोशिश करूंगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे हमने डे का चार्ट ओपन कर लिया, ठीक है। पहले वीकली चार्ट पे था। अगर आप देखेंगे ना फ्रेंड्स, यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में आपको जो पहला यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करना है, पहला इस लेवल तक आप बिल्कुल यहाँ पे स्टॉक को लेके चल सकते हैं, जो कि टू एट फोर टू। अगर टू एट फोर टू तक अगर आप पोजीशन बना के इसमें रहते हैं तो आपको इसमें सिक्सटी एट परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है, जो कि अट्ठाईस सौ बयालीस का लेवल है। अगर वहां तक आप इस स्टॉक में पोजीशन बनाएंगे आपको बिल्कुल two thousand four hundred, two thousand eight hundred forty two level पे प्रॉफिट बुकिंग करेंगे अभी का करंट प्राइस से, तो आपको सिक्सटी एट परसेंटेज का गेन मिल सकता है। लेकिन फ्रेंड्स मुझे ऐसा लगता है यहाँ पे और एक, और एक भी टेक्निकल लेवल निकल करके आता है, वो लेवल को भी आपको कंसिडर करना चाहिए। तो उस हिसाब से वो जो लेवल है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है यहाँ पे एक reverse head and shoulder pattern जरूर बनेगा, ठीक है। हो सकता है थोड़ा टाइम लगेगा, ऐसा नहीं कि इमीडिएटली। तो अगर आप इंतजार करेंगे स्टॉक में अगर एक इसमें आप दो साल भी देते हैं ना, आपको हंड्रेड परसेंटेज का रिटर्न मिल सकता है। लेकिन आप उस हिसाब से आप अपना रिसर्च के हिसाब से आपको पोजीशन बनाना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। तो यहाँ पे एक एक बढ़िया सा चार्ट पैटर्न बिल्ड हो रहा है, तो इस हिसाब से आपको यहाँ पे एक बढ़िया सा गेन मिल सकता है। देखिए यहाँ पे reverse head and shoulder pattern बन रहा है, ठीक है। तो इस हिसाब से आप अगर यहाँ से पोजीशन बनाते हैं, एक मिनट फ्रेंड्स, तो यहाँ से देखिए, यहाँ से लेके अगर यहाँ तक का भी आप लेके चलते हैं तो यहाँ पे three thousand nine hundred four thousand तक का लेवल हमें बिल्कुल देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो इस हिसाब से आप अपना कोई भी स्टॉक में पोजीशन बना रहे हैं, थोड़ा सा आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह ले लीजिए, उसी बेसिस पे आप अगर इसमें पोजीशन बनाएंगे आपको बढ़िया सा गेन मिल सकता है। अभी के लेवल से पहला तो आपको सिक्सटी एट परसेंटेज का गेन मिल रहा है और दूसरा एक लेवल से आपको देखिए यहाँ पे आपका पहला लेवल के लिए पहला लेवल में आपको सिक्सटी एट परसेंटेज का गेन मिल रहा है, जो कि आपको प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए टू एट फोर टू पे। और सेकेंड जो लेवल है थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड एटी का लेवल पे आपको प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए, जो कि वन थर्टी फोर परसेंटेज का गेन निकल करके आता है। तो इस हिसाब से आप खुद का एनालिसिस जरूर कर लीजिए, उसी बेसिस पे आप इस स्टॉक को कंसिडर कर सकते हैं। तो लेकिन कोई भी स्टॉक में पोजीशन बनाएंगे आप अपना फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिए, उसी बेसिस पे आपको पोजीशन बनाना है। इसमें मेरा कोई बाइंग और सेलिंग का रिकमेंडेशन नहीं है फ्रेंड्स। अगर आप मेरे साथ में व्हाट्सअप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पे आप मुझे मैसेज करके मेरे साथ में जरूर जुड़ सकते हैं। फ्रेंड्स अगर वीडियो आपको पसंद आए, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो में।